ये क्या हुआ? कैसे हुआ? कब हुआ? क्यों हुआ?
So hello guys welcome back to my new blog. तो मेरे गले की थोड़ी बैंड बजी हुई है, पता नहीं क्यों। अभी मैं थोड़ी देर पहले सो के उठी हूँ और मेरा ना मुझे सर्दी ना जुकाम, पता नहीं कुछ नहीं लगा, लेकिन फिर भी मेरा गला बैठ चुका है अपने आप और निकल रहा है कैसा आवाज़ लड़कों की तरह। <laughs> तो शाम के अभी छः साढ़े हाँ साढ़े छः बजने वाले हैं, साढ़े छः बजने वाले हैं और मुझे लगी है भूख। तो मैं सोच रही थी कि मैं कुछ ऐसा बनाऊँ जो कि आप लोग को भी दिखाऊँ, तो मेरा इसके साथ ब्लॉग भी बन जाएगा एक छोटा सा। तो मैं बेसिकली बनाने वाली हूँ उसको, चाहे आप बर्गर बोलो चाहे सैंडविच बोलो, दोनों ही चल सकता है। तो जो भी नाम दो। तो चलो देखते हैं क्या बनाती हूँ मैं। तो यहाँ मैंने लिया है बन, जो कि दो बन है, और प्याज काट लिया है एकदम थिन तरीके से, पतली पतली। उसके बाद मैंने लिया है भुजिया, आलू भुजिया। उसके बाद आलू का भरता, क्या बोलते हैं इसको, आलू का भरता या चोखा जो भी, और सॉस। तो चलो देखते हैं किस तरीके से मैं बनाती हूँ। तो यहाँ ले लिया है मैंने अपना बन, इसको पैकेजिंग से निकाल के उसके बाद मैं करूँगी इस बन का पोस्टमार्टम। <laughs> चाकू ले लिया मैंने इसका चीर हरण करने के लिए। तो मैं इसका चीर हरण करने के लिए पूरी जत्नो जतन लगा रही हूँ, देखते हैं कैसे कटता है ये। उसके बाद मेरा बन कटा तो नहीं, पर सारा सारे बन का रायता ज़रूर बन गया। तो फिर क्या करूँ मैं, फिर मैंने लिया दूसरा बन और फिर सोचा कि चलो इसके साथ भी देखते हैं, ये तो कट ही जाएगा। तो मेरा दोनों बन नहीं कटा, क्योंकि बन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट था, इसलिए सही से नहीं बीच से कट रहा था। तो फिर मुझको आया एक दिमाग कि मैं एक के ऊपर एक बन का लेयर लगा देती हूँ। फिर मैंने एक बन के ऊपर अपना आलू का स्टफ़ अच्छे से लगा दिया और दूसरे बन पे सॉस लगा दिया अच्छे तरीके से। अब मैं इसको चलती हूँ तवे पर सेकने के लिए।
तो चलो किस तरह से सेकती हूँ। तो यहाँ मैंने गैस के ऊपर तवा गरम कर लिया है, अपने कालू तवे को। गरम हो चुका है, इसमें ऑयल डाला है मैंने। ऑयल डालने के बाद इसको थोड़ा सा इधर उधर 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 हिला लेंगे <laughs> करची से। फिर हिलाने के बाद हम इसमें अपना जो आलू के साथ बना हुआ ये था, जो कि मेरे से सही से उठ भी नहीं रहा था तो मैंने अच्छे से दोनों हाथ से इसको तवे पर रखा। थोड़ा सा इसको टैप टैप करके सेक लेंगे। सेकने के बाद इसको फिर हम दूसरे तरफ़ पलट देंगे। दूसरे तरफ़ पलटने के बाद हम फिर इसको सेक लेंगे ठीक तरीके से। ये आलू भी सिक जाएगा, जो कि थोड़ा टिक्की टिक्की फ्लेवर आ जाएगा, जो कि बर्गर में डलता है टिक्की टाइप का। तो मैं इसमें ज़्यादा ऑयल यूज़ नहीं कर रही क्योंकि मैं, मुझे इतना भी अच्छा नहीं लगता ऑयल, तो इसीलिए मैं नीचे आलू में ऑयल नहीं डाल रही, नहीं तो पूरा बहुत ज़्यादा ऑयली ऑयली हो जाएगा। तो यहाँ ऑयल कम पड़ने की वजह से ही मेरा आलू भी चिपक रहा है। तो अब हम इसमें अपने जो प्याज कटे हुए थे उसको अच्छी तरीके से गार्निश कर लेंगे। गार्निश करने के बाद फिर मैं इसमें अपना सॉस वाला साइड बन का वो रख दूँगी। मेरा बन का हालत बहुत ख़राब है क्योंकि इसका मैंने वस्त्र हरण कर दिया, इतना बेकार हो गया ये देखने में। चलो फिर भी कोई नहीं, मैं इसमें इतना मेहनत करी पर यहाँ क्या हो गया मेरे साथ।
वाह क्या सीन है। वाह क्या सीन है।
तो यहाँ मेरा बन का एक साइड जल गया और मुझे बहुत दुख हुआ। तो यहाँ मैं अपना सैंडविच, जला हुआ सैंडविच लेकर बैठ चुकी थी। तो अब मैं उसका कुछ कर नहीं सकती थी, तो मैं सोच रही थी क्या करूँ क्या करूँ। फिर मुझे दिमाग आया कि मैं इसका ऊपर वाला साइड हटा देती हूँ। तो मैंने इसका ऊपर वाला साइड हटा दिया था और इसको खा लिया था, क्योंकि खाना वेस्ट नहीं करना चाहिए और इसमें मेरा बहुत मेहनत भी लगा था, इसलिए मैंने इसको खा लिया था। उसके बाद में हमारे गली के नीचे नान खटाई आता है, तो मैंने वो खाया।
बैठ के। और बस सोच रही थी कि मेरा वीडियो बनाने के कारण मैं कितना अच्छे से मैंने ये सब सेटअप किया और सब बेकार हो गया। चलो कोई नहीं, तो वीडियो अच्छा लगे या फ़नी लगे या कुछ भी लगे तो लाइक कर देना और शेयर कर देना, सब्सक्राइब प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना या thank you for watching, tata.